CDS bipin rawat हमारे बीच में नहीं रहे। सभी लोगों में उनकी मृत्यु की खबर को लेकर एक शोक की लहर दौड़ गई। लेकिन कई लोग हमारे देश में ऐसे भी मौजूद हैं जिनको कि ये शायद खबर अच्छी लगी, क्योंकि जिस प्रकार के रिएक्शन सोशल मीडिया पर उन लोगों ने दिए, उनके रिएक्शन यही बताते हैं कि वो इस खबर से काफ़ी ज़्यादा खुश थे। कई जगहों पर इन चीज़ों को लेकर कार्रवाई भी करी गई कि भाई आखिर आप अपने देश के एक सपूत के बारे में इस प्रकार की बातें कैसे कर सकते हैं। ये आपकी घृणा दिखाता है, आपकी गंदी मानसिकता बताता है और बताता है कि क्यों समाज को आपसे सचेत रहना चाहिए। कई सारे ऐसे मामले हैं जो कि इस समय पर निकल कर सामने आए हैं, उनमें से कुछ के बारे में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। भारत के पहले chief of defence staff CDS general bipin rawat की हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु होने पर कई असामाजिक तत्वों ने खुशी जाहिर करी। सोशल मीडिया पर इन हरकतों के स्क्रीनशॉट वायरल हो रहे हैं। इन मामलों में अब पुलिस ने गिरफ्तारियां शुरू कर दी हैं। राजस्थान के टोंक में जावेद खान एक ऐसे शख्स को गिरफ्तार किया गया है। जावेद खान ने अपने सोशल मीडिया हैंडल में लिखा था कि जहन्नुम जाने से पहले ही जिंदा जल गया। इसके साथ उसने जनरल रावत का तस्वीर भी शेयर किया। जनरल रावत का नाम लिखने से पहले जवाद ने एमएफ शब्द का प्रयोग किया था। अब आप इसका मतलब निकाल सकते हैं। भाजपा नेता लक्ष्मीकांत भारद्वाज ने इस संबंध में शिकायत करी थी। पुलिस के मुताबिक अब मर्यादित टिप्पणी करने वाले व्यक्ति जावेद खान पुत्र अब्दुल नक्की खान उम्र 21 निवासी राज टॉकीज के पास नजरबाग रोड टोंक को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिस पर कठोरतम विधेयक कार्रवाई की जाएगी। ऑब्वियस ही बात, ये सब चीज़ें होनी ही थी। इसी को लेकर टोंक पुलिस राजस्थान ने लिखा है कि वही अमर्यादित टिप्पणी करने वाले व्यक्ति जवाद खान पुत्र अब्दुल नक्की को गिरफ्तार कर लिया गया, जिस पर कठोरतम कार्रवाई करी जाएगी। एक अन्य मामले में आईआईटी दिल्ली ने दिवंगत जनरल रावत पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने के मामले में अपने एक छात्र के खिलाफ जांच शुरू कर दी है। आरोपित का नाम राम प्रभरन बताया जा रहा है। उसने ट्वीट में लिखा था कि दोस्तों, वो होमोफोबिक कूड़ेदान का पीस मर गया। इसके साथ ही उसने जश्न की इमोजी डाली थी। इस मामले में आईआईटी दिल्ली के director professor V Ramgopal Rao ने जांच के बाद कार्रवाई करने की बात कही है। ट्वीट में राव ने लिखा था कि मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि दुख की इस घड़ी में कोई इतना संवेदनहीन कैसे हो सकता है। वहीं जयपुर के सिविल इंजीनियर डिपार्टमेंट के प्रोफेसर अजय सिंह जेठू का भी एक कथित फेसबुक स्क्रीनशॉट वायरल हो रहा है, जिसमें लिखा है कि सीडीएस अपनी वाइफ को लेकर सेना के हेलीकॉप्टर से कहां तफरी कर रहे थे, चौपर कोई दहेज में मिला हुआ नहीं है। इस स्क्रीनशॉट पर भी जयपुर पुलिस को टैग करके कार्रवाई की मांग हो रही है। जाहिर सी बात है, कई लोग ऐसी चीज़ों से आहत भी हुए हैं। कर्नाटका के बेंगलुरु में लॉ के एक छात्र तीर्थराज धर के खिलाफ भी पुलिस ने शिकायत हुई है। तीर्थराज धर ने सोशल मीडिया पर सीडीएस जनरल रावत के मामले को लेकर पीएम मोदी पर व्यंग्य किया था। बेंगलुरु पुलिस ने साइबर सेल को आगे की कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। इसी के साथ उन्होंने मतलब ट्वीट में जो बातें कही थी वो काफ़ी ज़्यादा घटिया बताई जा रही हैं। अपनी प्रोफाइल में अखिलेश यादव की कवर फोटो लगाने वाले गुजरात के शिवभाई अहीर ने अपने फेसबुक पोस्ट में आपत्तिजनक टिप्पणी करी है। उन्होंने लिखा कि पुलवामा द्रोही मनोहर पर्रिकर, सेना प्रमुख bipin rawat के बाद अब डोभाल की बारी है। इसी के साथ उसने हंसी वाली की इमोजी भी डाली है। हरियाणा भाजपा आईटी सेल के प्रभारी अरुण यादव ने भी स्क्रीनशॉट और लिंक को शेयर करते हुए कार्रवाई की मांग करी है। जाहिर सी बात है, ये लोगों के अंदर जो मौजूद घृणा है उसको दिखाता है, बताता है कि ये लोग आखिर क्या सोचते हैं और इनके ऊपर जो पुलिस कार्रवाई हो रही है उसको जो लोग गलत बता रहे हैं उनको भी ये चीज़ समझनी चाहिए कि इस प्रकार की बात कर कर आप कहीं ना कहीं देश के लोगों का मनोबल ही तोड़ रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे हैं।
मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। यदि आप लोगों का कुछ कहना है इस मामले में तो मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।